sidharthnagar जिले में एक विधवा महिला अपने बच्चों के साथ इंसाफ के लिए दर दर भटक रही है। पीड़ित विधवा का आरोप है कि उसके पड़ोसी ने उसे जबरन घर से निकालकर घर पर अपना ताला लगा दिया है, जबकि उसके घर के सारे कागजात उसके पास हैं और वो मकान बनवाकर करीब 20 सालों से उसमें रह रही है। पीड़ित महिला का कहना है कि उसकी सुनवाई स्थानीय स्तर पर कहीं नहीं हो रही।
परेशानी हमें ये है कि हम बनाए खाए के चली गए गांव में, सास का तबीयत खराब हो गई थी तो गए दवा पिलावे। अब तीन बजे ये लोग हमारे घर में हल्के ताला तोड़ के सामान वामान लूट के और कुल बाहर तोड़ फोड़ दी और सामान घर पर उठा ले गए। अब आए फोन कई गए तो आए तहसीलदार और डी एम सब, तो सब आए तो सामान कहीं उठवाए कहीं वहीं मकान के सामने रखवाए दीन। अब बोलिन कि बाद में तुम्हें चाबी मिली, और अभी तक चाबी नहीं मिलत है। अब बच्चे लोग सब रोड पर बैठे हैं। अब वह दुई बीघा हमारे खेत रहा, वह बेच के हम साहब लिए रहन, बीस साल हो ही गए। जमीन लिहन मकान बनवाए, अब कहा थे मकान काहे नहीं लिखाए हुई, तो कोई जमीन लिया थे तो मकान जाते लिखाओ, गरीब आदमी फिर हम दौड़ के जाई मकान लिखावे। अब कहा थे घर खाली करो, अब खाली नहीं किहन तो जो है जबरदस्ती निकाल के कुल फेंक दीहन बाहर। अब हमरन का इंसाफ चाही, नहीं तो हमरे जान आपन दे दी।
बता दें कि पीड़िता डुमरियागंज तहसील के भवानीगंज थाना स्थित गर गर्दिया गांव की रहने वाली है। इस महिला के पति की मृत्यु आठ वर्ष पूर्व हो गई थी। उसके पति ने जीवित रहते ये जमीन ली गई थी और उस पर निर्माण भी करवाया था, लेकिन उनकी मृत्यु के बाद उसके पड़ोसी परमेश्वर ने उसका ये आशियाना भी उससे छीन लिया, जिसके बाद पीड़िता अपने बच्चों और बूढ़ी सास के साथ अधिकारियों के चक्कर लगा रही है। पीड़िता के अनुसार एक दिन रात में परमेश्वर ने अपने साथियों के साथ मिलकर उसके घर का सामान बाहर फेंक दिया और घर पर काबिज होकर ताला लगा दिया। वहीं मामले में अधिकारी का कहना है कि जल्द ही मामले की जांच कर दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
नहीं, आप मुझे डिटेल दे दीजिएगा। अगर ऐसी कोई महिला मेरे पास, मुझे नहीं लगता मेरे पास कोई आई है, और अगर आई भी हैं तो एक बार मुझे नाम और डिटेल्स आप लोग प्रोवाइड करवा दीजिए। पर्सनली आज ही बुलवा के दिखवा लेंगे। और ऐसा कोई नहीं है कि आ, प्रशासन बैठा ही इसलिए है कि लोगों की और मदद कर सके और इस सब चीज़ों में, तो मैं आज ही इसको दिखवा लेता हूँ, इसकी डिटेल्स मुझे मिल जाएगी।
गरीबों को न्याय दिलाने का दावा हर सरकार और अधिकारी करते हैं, लेकिन जमीनी हकीकत दावों से कोसों दूर है। अब देखना होगा कि अधिकारी मामले में कोई कार्रवाई करते हैं या नहीं, या फिर पीड़िता यूं ही न्याय के लिए भटकती रहेगी। Punjab Kesari टीवी के लिए sidharthnagar से राशिद फारूकी की रिपोर्ट।